हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सभी अच्छे होंगे, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में कुछ अच्छा कर रहे होंगे। इंजीनियर्स, जब भी हम Bridge के कंस्ट्रक्शन की बात करते हैं, आप Major bridge का कंस्ट्रक्शन देख लीजिए, माइनर bridge का कंस्ट्रक्शन देख लीजिए, या फिर आप किसी कलवर्ट या फिर मल्टी सेल माइनर bridge का कंस्ट्रक्शन देख लीजिए, आप किसी भी Bridge को ध्यान से देखेंगे तो उसमें आपको Approach Slab मिलेगा। और जनाब आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं कि आपका Approach Slab क्या होता है। जब भी आपका Bridge का कंस्ट्रक्शन होता है तो स्टार्टिंग में आपका एक अबटमेंट बनता है और आपके Bridge के एंड में एक आपका अबटमेंट बनता है जिसको आप अबटमेंट वॉल बोलते हैं। तो आपका रोड को Bridge से कनेक्ट करने के लिए हम एक आपका पूरा अप्रोच बनाते हैं जो कि इस तरह से ढलान में जाता है और अबटमेंट के जस्ट पीछे उसी अप्रोच में आपका Approach Slab आता है। तो जनाब आज के सेशन में हम यही डिस्कस करने वाले हैं कि आपका Approach Slab क्या होता है, हम क्यों प्रोवाइड करते हैं और Approach Slab का क्या फंक्शन है, और जो आपकी ड्राइंग्स होती हैं ब्रिजेस की उसमें हम Approach Slab की डिटेल को कैसे एनालिसिस करेंगे, आपका Approach Slab आपको प्लान में कैसे दिखाई देगा, आपको एलिवेशन में कैसे दिखाई देगा और उस Approach Slab की डायमेंशन की डिटेल को हम कैसे एनालिसिस करेंगे ताकि साइट पे जाके आप उसका एग्जीक्यूशन करवा सकें और उसकी एस्टिमेशन, कॉस्टिंग और बीबीएस बार बेंडिंग शेड्यूल का काम कर सकें। तो इंजीनियर्स, मैं हूं Sandeep Singh, professional estimation and billing engineer, और आप सभी इंजीनियर्स के लिए कॉर्पोरेट ट्रेनर इंजीनियर्स मैं आप सभी का reinforced institute for civil engineers के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। तो इंजीनियर्स, आप इस सेशन को पूरा देखिए तो आपको बहुत सारी चीजें सीखने को मिल रही होंगी। आप बने रहिए हमारे साथ, हम करते हैं अपने सेशन को स्टार्ट। इंजीनियर्स, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, आपको Major bridge के प्रोजेक्ट का Drawing दिख रहा होगा और इस Drawing में मैं आपको बताने वाला हूं कि जो आपका Approach Slab है वो आपका कहाँ पे दिखेगा। उसके बाद हम समझेंगे कि Approach Slab होता क्या है। तो आप Drawing में देखेंगे तो आपको पता चलेगा, इस Drawing में आपका जो Bridge है उसका मेन प्लान और मेन एलिवेशन आपको दिखाई दे रहा है। ऊपर जो आपको दे रखा है वो हमारा क्या है, मेन एलिवेशन है इस Bridge का, और नीचे आपको क्या दे रखा है, ये मेन प्लान दे रखा है। इसमें आप ध्यान से देखेंगे तो आपको Approach Slab दिखाई देगा। अब जहां से Bridge स्टार्ट होता है उसको हम क्या बोलते हैं, अबटमेंट बोलते हैं। तो ये हमारा क्या है, अबटमेंट है। जहां से Bridge स्टार्ट होता है उसको हम क्या बोलते हैं, अबटमेंट बोलते हैं। तो यहाँ पे इस तरह से ये अबटमेंट आएगा आपका, और प्लान में चीजें आपको इसी तरह से दिखाई देने वाली हैं। ये आपका क्या आएगा, अबटमेंट आएगा इस तरह से ये। और जहाँ पे Bridge खत्म होता है वहाँ पे भी आपका अबटमेंट बनता है। ये देखेंगे दूसरी साइड आपका यहाँ पे Bridge खत्म हो रहा है तो यहाँ पे भी इस तरह से अबटमेंट बनेगा। तो ये हमारा अबटमेंट ए टू है। तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं जहाँ से Bridge स्टार्ट हो रहा है उसको हम अबटमेंट ए वन बोल रहे हैं और जहाँ पे Bridge खत्म हो रहा है उसको हम अबटमेंट ए टू बोल रहे हैं। तो अबटमेंट के जस्ट पीछे हम आपकी Approach Slab प्रोवाइड करते हैं। इस तरह से आप ये देखेंगे अबटमेंट के जस्ट पीछे आपको क्या देखने को मिलेगा, Approach Slab देखने को मिलेगा। ये हमारा क्या है, Approach Slab है, जो कि आपका अबटमेंट वॉल और रिटेनिंग वॉल के बीच में प्रोवाइड किया जाता है। ये देखेंगे ये हमारी रिटेनिंग वॉल्स हैं इस तरह से। ये क्या है, आपकी रिटेनिंग वॉल है।
ये इस तरह से रिटेनिंग वॉल आ रही है और इसके जस्ट पीछे आपको Approach Slab दिखाई देगा। ये देखेंगे हमने इस तरह से Approach Slab बना रखा है। एक Approach Slab हमारा ये है और एक Approach Slab हमारा ये है। तो चीज़ें आपको प्लान में इस तरह से दिखाई देंगी। जहाँ पे Bridge स्टार्ट हो रहा है वहाँ पे आपको Approach Slab आएगी और जहाँ पे जाके Bridge खत्म होगा वहाँ पे भी आपको Approach Slab देखने को मिलेगी। अब Approach Slab क्यों प्रोवाइड करते हैं इसको अभी हम डिस्कस करेंगे और मैन एलिवेशन में देखेंगे तो भी आपको चीज़ें दिखाई दे रही होंगी। मैन एलिवेशन में आप ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा ये आपका अबटमेंट ए वन है और बीच में आपको ये बहुत सारे पियर्स दे रखे हैं और आखिरी में आप देखेंगे आपको ये अबटमेंट ए टू दे रखा है और ये आपको Approach Slab दिखाई देगा इस तरह से। ये देखेंगे ये हमारा क्या है, Approach Slab है। इसको अभी मैं जूम करके दिखाऊंगा तो आप और सही से देख पाएंगे। ये दोनों साइड इस तरह से ही आपका Approach Slab आएगा। ये एक Approach Slab आपका यहाँ पे बनेगा और एक Approach Slab आपका यहाँ पे बनेगा। अब ये Approach Slab होता क्या है, अब हम क्या करते हैं कि आपका जहाँ से Bridge स्टार्ट हो रहा है उसको हम अबटमेंट बोल रहे हैं, जहाँ पे Bridge खत्म हो रहा है उसको भी अबटमेंट बोल रहे हैं। लेकिन अबटमेंट के पीछे रोड को Bridge से कनेक्ट करने के लिए हम आपका अप्रोच बनाते हैं और उसी अप्रोच में अबटमेंट के जस्ट पीछे हमारा Approach Slab बनाया जाता है, जिसमें सबसे पहले हम आपका पीसीसी का एक स्लैब कास्ट करते हैं छः इंची का, करीबन डेढ़ सौ एम थिकनेस का, और उसके ऊपर से आपका तीन सौ एम थिकनेस का आपकी Approach Slab आ रही होती है। अब Approach Slab का क्या फंक्शन है इसको मैं अभी आपको समझाऊंगा कि जो हमारा Approach Slab आता है उसका क्या फंक्शन होता है। अब बेसिकली होता है क्या, मैं आपको Drawing में लेके चलता हूँ, थोड़ा इसका डिटेल देखते हैं और वहाँ पर मैं आपको समझाऊंगा कि हम Approach Slab क्यों प्रोवाइड करते हैं, तो आप सही से देख पाएंगे। ये देखेंगे यहाँ पे अबटमेंट का क्रॉस सेक्शन दिया हुआ है, तो यहाँ पे आप चीज़ें सही से समझ सकते हैं। ये देखेंगे आप, ये हमारा क्या है, अबटमेंट का क्रॉस सेक्शन है। रोड को Bridge से कनेक्ट करने के लिए हमारा अप्रोच आ रहा होता है और उस अप्रोच में हम Approach Slab बनाते हैं जो कि आपका अबटमेंट और जो रिटेनिंग वॉल है उनके बीच में आ रहा होता है। अब इस Approach Slab का काम क्या है, यहाँ पे देखेंगे ये इस तरह से हमारा अबटमेंट बन के तैयार है। ये हमारा क्या है, अबटमेंट है। ये इस तरह से अबटमेंट बन रहा है और ये इसका क्या है, अबटमेंट का कैप है। ये जो आप देख रहे हैं ये हमारा क्या है, अबटमेंट का कैप है। और यहाँ पे हमने ये ब्रैकेट बनाया हुआ है, इसी ब्रैकेट के ऊपर जो आपका Approach Slab है वो आपका होल्ड करेगा। Bridge में हम ब्रैकेट बनाते हैं, ब्रैकेट क्यों बनाते हैं, जिसके ऊपर हमारा Approach Slab होल्ड करेगा। Approach Slab हम कहाँ पे रेस्ट कराएंगे, ब्रैकेट के ऊपर। ये हमारा इस तरह से ब्रैकेट आएगा और ये आपका क्या है, अबटमेंट का कैप है, जिसको हम स्टैम्प भी बोलते हैं इस तरह से। ये हमारा अबटमेंट कैप है जिसको आप स्टैम्प भी बोल सकते हैं इस तरह से। और इसके ऊपर आके जो हमारा Approach Slab है वो होल्ड करेगा। तो सबसे पहले अप्रोच में आपका ये पीसीसी आ रहा होता है, ये देखेंगे ये हमारा प्लेन सीमेंट कंक्रीट का बेड है जिसकी थिकनेस आपकी 150 मिलीमीटर होती है, एम फिफ्टीन ग्रेड का आता है। अभी Drawing में और डिटेल में ले चलेंगे, वहाँ पे आपको दिखाएंगे कहाँ पे दिया रहता है। और इसके ऊपर से आप ये देखेंगे आपकी Approach Slab आ रही है। ये हमारा क्या है, Approach Slab है। और इस Approach Slab का लेंथ कितना होगा वो भी आपको यहाँ पे दे रखा है, लेंथ या फिर आप इसका ब्रेथ बोलें, ये देखेंगे इसका ब्रेथ दे रखा है आपको।
ये आपको Approach Slab का ब्रिज दे रखा है 3.5 मीटर। स्टैंडर्ड है, मोस्टली ब्रिजेस में आप 95% केसेस में देखेंगे कि जो आपका Approach Slab है वो आपको साढ़े तीन मीटर का ब्रिथ का ही मिलेगा। तो इस तरह से Approach Slab आता है। हम Approach Slab यहाँ पे क्यों प्रोवाइड कर रहे हैं? Approach Slab इसलिए प्रोवाइड कर रहे हैं, आप ये देखेंगे ये हमारा अबटमेंट है, अबटमेंट के पीछे ही आपका Approach Slab आ रहा है और अबटमेंट के पीछे क्या यहाँ पे कॉम्पैक्शन नहीं हो पाता है। अप्रोच बनाने के लिए जो हम सॉइल फिल करते हैं, अबटमेंट के जस्ट पीछे देखेंगे आपकी रिटेनिंग वॉल आ रही होती है और आपका अबटमेंट होता है, उसके पीछे हम सॉइल फिल करते हैं रोड का अप्रोच बनाने के लिए। तो यहाँ पे इस तरह से आपका ये सॉइल का फिलिंग होता है, ये ये यहाँ पे आपका ये सॉइल का फिलिंग हो रहा होता है। इसका प्रॉपर तरह से कॉम्पैक्शन नहीं हो पाता है क्योंकि यहाँ तक हमारा रोलर सही से अप्रोच नहीं कर पाता है। ये वाला जो पोर्शन आप देखेंगे, ये जो मैंने यहाँ पे मार्क किया है, ये जो पोर्शन है यहाँ पे हमारा प्रॉपर तरह से कॉम्पैक्शन नहीं हो पाता है क्योंकि यहाँ पे अबटमेंट आ रहा है। अबटमेंट आ रहा है तो हम यहाँ पे प्रॉपर तरह से रोलर के थ्रू कॉम्पैक्शन नहीं कर पाते हैं। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे एक आरसीसी का स्लैब प्रोवाइड कर देते हैं जो कि साढ़े तीन मीटर ब्रिथ का होता है और ये प्योर आरसीसी का होता है। इसके नीचे एक पीसीसी का बेड भी आ रहा होता है ताकि चीज़ें हमारी सेटल ना करें। अगर हम यहाँ पे आरसीसी का स्लैब नहीं प्रोवाइड करेंगे तो जो आपका इसके ऊपर रोड आएगा वो आपका क्या होगा, सेटल कर जाएगा, तो हमारी चीज़ें फेल हो जाएंगी। तो हमारा जो रोड है वो सेटल ना हो, पेमेंट का फेलियर ना हो, तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, अबटमेंट के जस्ट पीछे एक साढ़े तीन मीटर ब्रिथ का आपका Approach Slab बना देते हैं जो कि आपका आरसीसी का होता है। अभी आपको समझ में आया होगा। इसका थोड़ा सा डिटेल में और मैं आपको लेके चलता हूँ। कोई भी Bridge बनेगा तो इसमें आपकी दो Approach Slab आएंगी, एक जहाँ से Bridge स्टार्ट हो रहा है वहाँ पे Approach Slab आएगी और जहाँ पे Bridge खत्म होगा वहाँ पे एक Approach Slab आएगी। तो एक स्ट्रक्चर में आपको दो Approach Slab देखने को मिलेगी। अब इस Approach Slab का बाकी डिटेल देखना है तो आपको और यहाँ पे मिल जाएगा। ये देखेंगे, मैं नीचे लेके चलता हूँ। यहाँ पे इन्होंने अबटमेंट कैप का एक पर्टिकुलर सेक्शन दिखाया हुआ है, तो यहाँ पे आप पूरा डिटेल देख सकते हैं कि Approach Slab का क्या डिटेल है। ये देखेंगे, ये आपको अबटमेंट कैप का डिटेल दे रखा है। ये इस तरह से हमारा अबटमेंट कैप आएगा और ये इस तरह से आपका ये ब्रैकेट आ रहा है, ये इस तरह से हमारा ब्रैकेट आ रहा है। इसके ऊपर हमारा क्या है ये देखेंगे। सबसे पहले हम ये पीसीसी का बेड बना रहे हैं। ये देखेंगे, ये हंड्रेड एम थिकनेस का हमारा ये पीसीसी का बेड बनेगा और इसके ऊपर से थ्री हंड्रेड एम थिकनेस का आपका ये आरसीसी का स्लैब आएगा। ये, ये देखेंगे, ये हमारा आरसीसी का स्लैब आ रहा है। तो यही हमारा क्या है, Approach Slab है। ये लिखा हुआ भी आप देखेंगे थ्री हंड्रेड एम। तो इस तरह से चीज़ें आपकी होती हैं। तो दोनों साइड आपको अप्रोच मिलेगा साढ़े तीन साढ़े तीन मीटर का, ताकि चीज़ें हमारी सेटल ना करें क्योंकि वहाँ पे कॉम्पैक्शन नहीं हो पाता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे Bridge के दोनों साइड आपको ये अप्रोच हमने दिखाया था प्लान में। ये देखेंगे, ये हमारे Bridge का मेन प्लान और एलिवेशन दे रखा है। इसके दोनों साइड आपको अप्रोच दे रखा है। मैं जूम करके दिखाता हूँ तो आप सही से देख पाएंगे। ये देखेंगे, ये हमारा अबटमेंट ए वन है, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में भी दिखाया था। ये देखेंगे ये हमारा क्या है, अबटमेंट ए वन है, जहाँ से हमारा bridge स्टार्ट हो रहा है। और ये हमारा क्या अबटमेंट है जो कि प्लान में इसी तरह से दिखाई देगा। अबटमेंट हमारा प्लान में इसी तरह से दिखाई देगा। और इसके बाद आप देखेंगे ये हमारा क्या है, रिटर्निंग बॉल आ रहा है, ये इस तरह से रिटर्निंग बॉल आएगा। और यहाँ पे ये देखेंगे ये आपको Approach Slab बनाया हुआ है, ये ये देखेंगे साढ़े तीन मीटर का ये हमारा क्या है, Approach Slab है। तो ये bridge की स्टार्टिंग में है, जहाँ से bridge हमारा स्टार्ट हो रहा है। तो ये इस तरह से आपका रोड का अप्रोच बन रहा होगा, ये पूरा ये पूरा रोड का अप्रोच आता है। जब हम एक रोड को bridge से कनेक्ट करते हैं तो पूरा आपका अप्रोच बनता है। तो वहाँ पे हमें सॉइल फिलिंग करनी होती है और अबेटमेंट के पीछे कॉम्पैक्शन नहीं हो पाते हैं, तो फिर सेटलमेंट का चांसेस रहता है। तो हम वहाँ पे क्या करते हैं, एक साढ़े तीन मीटर का आपका इस तरह से अप्रोच बना देते हैं। ये देखेंगे साढ़े तीन मीटर का पूरा ब्रेथ है। तो ये क्या है, अबटमेंट का एक साइड है। जब आप दूसरे अबटमेंट में चलेंगे तो सेम चीज़ें आपको मिल रही होंगी। ये देखेंगे अबटमेंट ए वन है, इसके बाद आपका ये pier P one, P two, P three, P four, P five, P six, और ये आखिरी में आप देखेंगे यहाँ पे अबटमेंट आपको ए टू दिया हुआ है। ये देखेंगे अबटमेंट आपका ए टू आ रहा है और यहाँ पे ये इस तरह से आपका अबटमेंट बन रहा है। ये देखेंगे ये आखिरी में इस तरह से ये आपका अबटमेंट बन रहा है और इसके जस्ट पीछे आपका इस तरह से ये रिटर्निंग वॉल आएगा और ये पीछे हमारा ये रोड का अप्रोच बनेगा इस तरह से, ये रोड का हमारा पूरा अप्रोच बनेगा। अब यहाँ पे ये जो सॉयल है अप्रोच का वो सेटल ना हो जाए तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे आपका इस तरह से ये Approach Slab बना देते हैं। आरसीसी का रहता है, Reinforce सीमेंट कंक्रीट का। ये देखेंगे इसकी जो ब्रेथ है वो कितनी दे रखी है, सेम दे रखी है आपको साढ़े तीन मीटर। ये देखेंगे यहाँ पे लिखा हुआ भी। तो bridge के दोनों साइड आपको अप्रोच देखने को मिलेगा, स्टार्टिंग में भी और आपका एंड में भी। तो इस तरह से कोई भी आप bridge देखेंगे, भले ही आपका वो माइनर bridge हो या फिर Major bridge हो या फिर आपके कलवर्ट्स हो या फिर मल्टी सेल माइनर bridge हो, सभी में आपको Approach Slab देखने को मिलेगी। क्योंकि जहाँ से bridge स्टार्ट होगा वहाँ पे आपका एक Approach Slab आएगा और जहाँ पे जाके bridge खत्म होगा वहाँ पे भी आपको एक Approach Slab देखने को मिलेगा, ताकि अबटमेंट के जस्ट पीछे, अबटमेंट वॉल के जस्ट पीछे जो आपका सॉइल आ रहा है उसमें प्रॉपर तरह से कॉम्पैक्शन नहीं हो पा रहा है, वो आपका हैवी लोड के केस में सेटल ना हो। तो ऊपर से एक आरसीसी का स्लैब हो जाएगा, तो जो आपके ऑपरेशंस हैं वो आपके स्मूथली रन करेंगे। तो इस तरह से हमने इस सेशन में समझा कि आपका Approach Slab क्या होता है और इसकी डिटेल को हम Drawing में कैसे पढ़ते हैं। स्टैंडर्ड होता है आपका Approach Slab, उसकी ब्रेथ आपकी साढ़े तीन मीटर होती है और उसकी जो लेंथ है वो आपकी bridge के ब्रेथ के हिसाब से होती है कि टू लेन है कि फोर लेन है कि सिक्स लेन है, और इसकी जो थिकनेस होती है वो आपकी थ्री हंड्रेड एम होती है। मोस्टली ड्राइंग्स में मैंने यही दिखा है, वही मैंने आपको बताने की कोशिश की है। इंजीनियर्स, इस सेशन के लिए इतना ही काफी। आई होप आपको समझ में आया हो कि Approach Slab क्या होता है, क्यों प्रोवाइड करते हैं और इसकी डिटेल को Drawing में कैसे पढ़ते हैं। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज आप इसे लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, और आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल Reinforce सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। तो इसी तरह से क्वालिटी कंटेंट मिलता रहेगा। Thank you so much, till then keep learning and keep exploring.